लय में लौट आए रोहित और viratkohli, बांग्लादेश का team india ने तोड़ा घमंड। hardikpandya ने कंफर्म कर दिया सेमीफाइनल का टिकट, बांग्लादेश हुआ वर्ल्ड कप से बाहर। शिवम दुबे ने पक्की कर ली प्लेइंग इलेवन में जगह, कुलदीप की फिरकी में नागिन डांस। एंटीगुआ का मैदान था, team india का सामना बांग्लादेश से हुआ था। वैसे तो बांग्लादेश के रिकॉर्ड team india के सामने बिल्कुल फीके हैं, लेकिन फिर भी बांग्लादेश हमेशा कड़ी टक्कर देता है। 2007 में एक कांटे की तरह चुभा था, आज भी वो दर्द देता है। इसलिए भारतीय टीम हमेशा ही वर्ल्ड कप के मुकाबलों में बांग्लादेश के खिलाफ पुख्ता तैयारियों के साथ उतरती है। अब तक भले team india ने कभी भी 190 या कहें 180 रन नहीं बनाए थे, लेकिन बांग्लादेश के खिलाफ 190 का आंकड़ा पार करके हुए जीत लगभग लगभग सुनिश्चित कर ली थी। उसके बाद हमें पता था हमारे पास बुमराह, अर्शदीप, कुलदीप और hardikpandya की ऐसी चौकड़ी है ना जो सामने कोई भी टीम हो उसे निस्ते नाबूद कर देगी। लेकिन team india को आज सिर्फ जीत ही नहीं मिली बल्कि सुपर फोर का टिकट भी मिल चुका है। जी हां, लगभग अब team India सुपर फोर यानी कहें सेमीफाइनल में अपनी जगह पक्की कर ली है। वहीं बांग्लादेश का खत्म टाटा बाय बाय हो चुका है, यानी बांग्लादेश अब आखिरी मुकाबला जरूर खेलेगी औपचारिकता मात्र के लिए। वहीं अगर बात करें team india की, आखिरी मुकाबला 24 जून को ऑस्ट्रेलिया से होगा, लेकिन उस मुकाबले से पहले क्या हुआ था इस मैच की कहानी वो देख लीजिए। टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम की शुरुआत जबरदस्त रही। आज Rohit Sharma 11 गेंद पर 23 रन तो viratkohli ने 28 गेंद पर 37 रन बनाए। वहीं अच्छी लय में नजर आ रहे पंत 24 गेंद पर 36 रन बनाकर आउट हो गए। वहीं सूर्या आज सिर्फ 6 रन ही बना सके। इसके बाद सवालों के घेरे में चल रहे शिवम दुबे ने 24 गेंद पर 34 रनों की पारी खेली। वहीं आखिर में hardikpandya ने 27 गेंद में 50 रन बनाए और team india को पहली बार टूर्नामेंट में 190 के पार पहुंचा दिया। team india की तरफ से सिर्फ एक फिफ्टी आई, वो भी hardikpandya की। इसके अलावा सभी बल्लेबाजों ने अपना योगदान दिया। कह सकते हैं अगर टीम का हर खिलाड़ी ऐसे ही योगदान देता रहना तो team india हर मुकाबले में 200 रन बनाएगी। आज हर खिलाड़ी टीम के लिए खेल रहा था, कोई 50 कोई शतक के लिए नहीं खेल रहा था, कोई इंडिविजुअल स्कोर देख ही नहीं रहा था, हर गेंद मारने को दौड़ रहा था और यही इंटेंट रहा ना तो team india धमाका करने वाली है। लेकिन भारतीय गेंदबाजों की भी कहानी जान लीजिए, कैसे बांग्लादेश की टीम team india के गेंदबाजों के आगे फीकी पड़ गई। दिखाता हूं एक छोटी सी रिपोर्ट में। एक सौ सत्तानवे रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी बांग्लादेश की टीम ने तेज तर्रार शुरुआत की, लेकिन जल्द ही 10 गेंद पर 13 रन बनाकर लिटन दास आउट हो गए। इसके बाद तंजीन हसन 29 रन बनाकर आउट हो गए। कप्तान शंतो ने 40 रनों की पारी खेली, वहीं तौहीद हृदय ने 4 रन बनाए। इसके बाद शाकिब अल हसन ने 11 रन, महमूदुल्लाह ने 13 रन, जाकिर अली ने 1 रन और राशिद हुसैन ने 24 रन बनाए। और कह सकते हैं बांग्लादेश की टीम को 50 रनों से करारी हार का सामना करना पड़ा। अब team india दो मुकाबले खेली, दोनों ही मुकाबले जीत चुकी है। आखिरी मुकाबला होगा ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। अगर ग्रुप ए के टॉप 4 में पहुंचने वाली टीमों की बात करें तो team india के चांस 90% हो चुके हैं, या कहें 100% मान लीजिए, बस थोड़े से क्यों लगना बाकी है। अगर बात करें ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान, दोनों टीमों ने एक-एक मुकाबले खेले हैं। आज सुबह या कहें जो कल की तारीख में सुबह मुकाबला शुरू होगा उस पर यह फैसला हो जाएगा कि दो टीमें कौन-कौन सी होंगी। अब team india आखिरी मुकाबला अगर ऑस्ट्रेलिया से हार भी जाए तब उम्मीद करें कि अफगानिस्तान की टीम बांग्लादेश से हार जाए, फिर क्या team india और ऑस्ट्रेलिया सुपर फोर में सीधे एंट्री कर लेंगी। तो फिलहाल आपको क्या लगता है, क्या team india इस बार t20 world cup का खिताब जीतेगी नहीं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और पेज को फॉलो करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।